Doctor Baba Saheb Ambedkar open university.
नमस्कार मित्रों, doctor Baba Saheb Ambedkar open university के चैतन्य स्टूडियो से मैं doctor Sunil Parmar, assistant professor Hindi, आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज हम पढ़ने जा रहे हैं प्रथम वर्ष बीए हिंदी अनिवार्य paper H N D com one zero one कहानियाँ, कविताएँ और व्याकरण के अंतर्गत खंड टू की इकाई चौदह हिंदी के उपसर्ग और प्रत्यय का अध्ययन करेंगे। इस इकाई का लेखन कार्य डॉक्टर घेलजी भाटिया सर ने किया है और दृश्य श्रव्य प्रस्तुतिकरण मैं डॉक्टर सुनील परमार आपके सामने कर रहा हूँ। विद्यार्थी मित्रों, बीए प्रथम वर्ष के इस हिंदी अनिवार्य के पाठ्यक्रम में हिंदी भाषा को अच्छी तरह से सही सही लिखने का जो अभ्यास हमने खंड एक से की इकाई चार से शुरू किया था, वो अब खंड दो में आने वाली इस इकाई चौदह में एक मुकाम पर पहुंच रहा है। यह इकाई हिंदी के उपसर्ग और प्रत्यय पर आधारित है। उपसर्ग और प्रत्यय मूल शब्दों के साथ जुड़कर उनका अर्थ विस्तार कर देते हैं या अर्थ में विशिष्टता ला देते हैं या कई बार उनका अर्थ पूरी तरह बदल ही देते हैं। अपनी अभिव्यक्ति को प्रस्तुत करने के लिए भाषा पर प्रभुत्व होना बेहद जरूरी है। वक्ता का प्रभाव श्रोता पर तभी पड़ता है जब वक्ता कम शब्दों में सटीक भावों का संप्रेषण कर पाने में सफल हो। इस कार्य में उपसर्ग और प्रत्यय बहुत सहायक हो सकते हैं। यहाँ हिंदी शब्द भंडार में उपसर्ग और प्रत्यय के योगदान को समझने का प्रयत्न करते हैं। मित्रों, इस इकाई को पढ़ने का उद्देश्य क्या है? तो इस इकाई को पढ़ने के बाद आप उपसर्ग और प्रत्यय का अर्थ समझ सकेंगे, उपसर्ग और प्रत्यय की परिभाषाओं से परिचित हो सकेंगे, उपसर्ग और प्रत्ययों के प्रकार जान सकेंगे, हिंदी भाषा में उपसर्ग और प्रत्यय की भूमिका के ज्ञान अर्जित कर सकेंगे, उपसर्ग और प्रत्यय के प्रयोग को समझकर अपनी शब्द संपदा बढ़ा सकेंगे। विद्यार्थी मित्रों, जरा विचार तो कीजिए कि किसी भाषा में जो हजारों शब्दों की संपदा होती है, यह कहाँ से आती है? विभिन्न विचारों को व्यक्त करने के लिए जो हम अलग-अलग शब्द इस्तेमाल करते हैं, वे सब क्या हमेशा से हमारी भाषा में थे? क्या शब्द बनाए या गढ़े जा सकते हैं? हिंदी के इतने सारे शब्द कहाँ से आए?
यदि हम शब्दों का विश्लेषण करें तो हम पाएंगे कि कुछ शब्द उस भाषा के अपने हैं, कुछ संपर्क में आने वाली दूसरी भाषाओं से ले लिए गए हैं, कुछ दो शब्दों को जोड़कर बना लिए गए हैं और कुछ के आगे पीछे दो एक अक्षर जोड़ देने से अलग शब्द बन गए हैं। भाषाओं की शब्द संपदा ऐसे ही बढ़ती है। प्रत्येक भाषा में चार तरह के शब्द तो मिलते ही हैं। कुछ शब्द भाषा के अपने मूल शब्द, कुछ दूसरी भाषाओं से ले लिए हैं आहरित शब्द, कुछ शब्दों को जोड़ तोड़ कर बनाए हुए यौगिक शब्द और कुछ शब्दों के आगे पीछे दो एक अक्षरों के मेल से बने हुए व्युत्पन्न शब्द। अब जरा हम हिंदी की शब्द संपदा को टटोलें। हिंदी की शब्द संपदा का एक बड़ा हिस्सा संस्कृत के शब्द भंडार से आता है, क्योंकि आप सब जानते ही हैं कि संस्कृत हिंदी की जननी है। हिंदी में संस्कृत के जिन शब्दों को ज्यों का त्यों प्रयोग किया जाता है उन्हें तत्सम शब्द कहते हैं, जैसे प्रातः, सूर्य, चंद्र, स्वर्ण और न जाने ऐसे ही कितने ही शब्द तत्सम शब्द कहलाते हैं। जो शब्द, जो संस्कृत शब्द घिस कर थोड़े बदले रूप में आते हैं वे तद्भव शब्द कहलाते हैं, जैसे सूर्य, सूरज, चंद्र, चंदा, स्वर्ण, सोना आदि। कुछ शब्द ऐसे भी हैं जिनका स्रोत यानी कि वे कहाँ से आए हैं यह पता नहीं चलता। ऐसे शब्दों को देशज शब्द कहा जाता है, जैसे डिबिया, चिड़िया, तेंदुआ आदि। फिर हिंदी के संपर्क में आने वाली सभी भाषाओं फारसी, अरबी, तुर्की, पुर्तगाली, फ्रेंच, अंग्रेजी आदि से खूब सारे शब्द आहरित किए हैं। आराम फारसी, किताब अरबी, अलमारी पुर्तगाली, रेखा फ्रेंच, रेल अंग्रेजी आदि ऐसे कुछ उदाहरण हैं। फिर हिंदी में यौगिक शब्द है डाकघर, देशवासी, रेलगाड़ी आदि। इसके बाद हिंदी में एक बड़ी संख्या ऐसे शब्दों की है जो मूल शब्दों के आगे या पीछे या दोनों तरफ कुछ अक्षर जोड़कर बनाए जाते हैं। दैनिक, प्रहार, अम्लीय, प्राध्यापक, अनपढ़ आदि। ये जुड़ने वाले वर्ण उपसर्ग और प्रत्यय कहलाते हैं। आइए इस इकाई में हम इन्हीं उपसर्ग और प्रत्ययों के विषय में कुछ विस्तार से अध्ययन करते हैं। उपसर्ग की परिभाषा एवं अर्थ। उपसर्ग उस भाषिक इकाई को कहते हैं जिसका भाषा विशेष में स्वतंत्र प्रयोग न होता।
हो, बल्कि किसी शब्द के आरंभ में उस उसके जुड़ने से एक नया शब्द बन जाए और उसका मूल शब्द से अलग विशेष अर्थ प्रकट होने लगे। उपसर्ग दो शब्दों के योग से बढ़ता है, उप प्लस सर्ग। उप का अर्थ होता है समीप, निकट या पास में। सर्ग का अर्थ होता है सृष्टि करना। इस तरह उपसर्ग का अर्थ है पास में बैठकर दूसरा नया अर्थ वाला शब्द बनाना। जैसे हार शब्द से पहले प्र उपसर्ग लगाने से प्रहार, आ लगाने से आहार, शम लगाने से संहार, वी लगाने से विहार और परि लगाने से परिहार हो जाता है। इस तरह प्रहार, आहार, संहार, विहार और परिहार शब्द बन जाते हैं, जो अर्थ की दृष्टि से परस्पर सर्वथा अलग है। उपसर्ग के प्रयोग से शब्दों के अर्थ में एक नई विशेषता आती है, जो मूल शब्द के अर्थ से बिल्कुल अलग हो सकती है। यहाँ उपसर्ग और शब्द का अंतर समझ लेना चाहिए। शब्द भी अक्षरों का एक समूह होता है और उपसर्ग भी, लेकिन उपसर्ग अक्षरों का समूह होते हुए भी शब्द के समान स्वतंत्र नहीं है और न स्वतंत्र रूप से उनका प्रयोग ही होता है। यद्यपि उप, उपसर्गों का भी अपना एक अर्थ होता है, तथापि वह अर्थ तभी प्रकट होता है जब किसी शब्द के साथ उसकी संगति बैठती है। उपसर्गों के प्रकार। हिंदी भाषा में उपसर्ग के योग से प्रभुत मात्रा में शब्दों का निर्माण हुआ है। हिंदी में प्रयुक्त उपसर्ग व्यवस्था को भाषा के आधार पर तीन भागों में विभाजित करके समझा जा सकता है। संस्कृत के उपसर्ग, जैसे कि हम जानते ही हैं कि हिंदी भाषा संस्कृत से निकली है और अपने शब्द भंडार का एक बड़ा हिस्सा उसने संस्कृत से पाया है। अतः स्वाभाविक ही है कि संस्कृत के उपसर्गों से बने शब्द हिंदी में बहुतायन से मिलते हैं। सामान्य रूप से तो ये उपसर्ग तत्सम शब्दों में लगते हैं, लेकिन कुछ शब्द ऐसे भी हैं जो तद्भव और देशज शब्दों के साथ भी मिल जाते हैं। आइए अब हिंदी में प्रयुक्त होने वाले संस्कृत के प्रमुख उपसर्गों के उनके अर्थ और उनसे बने कुछ शब्दों के साथ जानें। संस्कृत व्याकरण के अनुसार उपसर्ग कुल 22 है। प्र, परा, अप, सम, अनु, अब, निस, नीर, दूष, अंग, नीर, अपि, अति, प्रति, उप। लेकिन संस्कृत भाषा कुछ उन अवयवों का भी उपसर्गों की ही तरह प्रयोग करती है जिनका उल्लेख उपसर्ग सूची में नहीं है। नीचे दी गई सूची में हमने उन शब्दों को भी ले लिया है जो उपसर्ग जैसे वर्ण समूह को जोड़कर बने हैं और हिंदी में उपसर्गों से युक्त शब्दों के रूप में जाने जाते हैं। उपसर्ग अंतर, जिसका अर्थ अंदर होता है, उसका उदाहरण है अंतःकरण, अंतर्दशा, अंतर्ध्यान, अंतर्भाव। अन उपसर्ग का अर्थ अभाव या निषेध होता है, उसका उदाहरण देखें तो यज्ञान, अदृश्य, अगम, अधर्म, अनीति, अहित, अलौकिक, अवयव, अनंतर, अनिष्ट, अनाचार, अनादि, अनायास, अनेक, अछूत, अजान। अति उपसर्ग का अर्थ है अधिक, उस पार, जिसके उदाहरण है अतिशय, अतिकल्पना, अतिमानव, अतिप्रिय, अतिरिक्त, अतिकाल, अत्याचार। अधि उपसर्ग का अर्थ होता है ऊपर, स्थान में, श्रेष्ठ, जिसके उदाहरण है अधिपति, अधिकार, अधिपाठक, अधिकरण, अधिराज, अधिष्ठाता, अध्यात्म, अध्यक्ष। अनु उपसर्ग का अर्थ है पीछे, समान, उसके उदाहरण है अनुकरण, अनुक्रम, अनुशासन, अनुस्वार, अनुताप, अनुग्रह। संस्कृत में और भी उपसर्ग है जैसे अभि, औ, आ, उत, कु, का, परा, परि, वि, स, सह, स्वम, हम। हिंदी के उपसर्गों के बारे में जानते हैं। हिंदी के अपने उपसर्ग बहुत थोड़े से हैं। कुछ उपसर्ग जो संस्कृत उपसर्गों से साम्य रखते हैं, लेकिन तत्सम शब्दों की जगह तद्भव शब्दों में लगते हैं। ऊपर संस्कृत उपसर्गों के अंतर्गत ही वे दिए गए हैं। यहाँ नीचे हम कुछ उन उपसर्गों को देखेंगे जो संस्कृत उपसर्गों से अलग है और तद्भव और देशज शब्दों में लगते हैं। अध उपसर्ग का अर्थ है आधा, जिसके उदाहरण हैं अधखिला, अधकच्चा, अधमरा, अधपका आदि। अन उपसर्ग का अर्थ है अभाव, निषेध, जिसके उदाहरण है अनदेखा, अनपढ़, अनसुनी, अनगिनत, अनहित, अनमोल आदि। उन उपसर्ग का अर्थ है एक कम, जिसके उदाहरण है उन्नीस, उनतीस, उनतालीस, उनचास, उनसाठ, उनहत्तर, उनासी आदि। अ उपसर्ग का अर्थ है अवगुण, अगट, औसत आदि। दु उपसर्ग का अर्थ है बुरा तथा हीन, जिसके उदाहरण है दुबला, दुकान। नि उपसर्ग का अर्थ है रहित, जिसके उदाहरण है निकम्मा, निडर, निरोगी, निहत्था। बिन उपसर्ग का अर्थ है निषेध, अभाव, जिसके उदाहरण है बिन ब्याहे, बिन बोया, बिन जाने। भर उपसर्ग का अर्थ है पूरा, ठीक, जिसके उदाहरण है भरपूर, भरपेट, भरसक। मित्रों, अब हम अरबी फारसी के उपसर्ग के बारे में जानते हैं।
अरबी फारसी के उपसर्ग हिंदी में इन भाषाओं के शब्दों के साथ ही आए हैं और दो एक अपवादों को छोड़कर अब जब वे किसी हिंदी शब्द के शब्द के आगे लगे हुए मिलते हैं, केवल उन्हीं शब्दों के साथ प्रयुक्त होते हैं जिनके साथ वे आए थे। अरबी फारसी के उपसर्ग देखें तो अल उपसर्ग का अर्थ है निश्चित, जिसके उदाहरण हैं अलबत्ता, अलगरज। एन उपसर्ग का अर्थ है पूरा, ठीक, जिसका उदाहरण है एन वक्त, एन जवानी। कम उपसर्ग का अर्थ है हीन, थोड़ा, जिसके उदाहरण है कमजोर, कमबख्त, कम उम्र, कम कीमत, कमसिन, कम समझ। खुश उपसर्ग का अर्थ है अच्छा, जिसके उदाहरण है खुशबू, खुशदिल, खुशहाल। गैर उपसर्ग का अर्थ है भिन्न, विरुद्ध, जिसके उदाहरण है गैर हाजिर, गैर सरकारी, गैर ज़रूरी, गैर वाजिब। दर उपसर्ग का अर्थ है मैं, जिसका उदाहरण है दरअसल, दरकार, दरखास्त, दर हकीकत आदि। ना उपसर्ग का अर्थ है अभाव, जिसके उदाहरण है नादान, नापसंद, नाराज, ना उम्मीद, नालायक आदि। ऐसे और भी कई अरबी फारसी उपसर्ग है जैसे फ़ी, ब, बर, बा, बिला, बिल, ला, सर, हम इत्यादि। मित्रों, अब हम प्रत्यय के बारे में जानते हैं। वह अक्षर या अक्षर समूह जो किसी क्रिया शब्द या संज्ञा आदि शब्दों के अंत में लगकर उसके अर्थ में कुछ विशेषता या परिवर्तन ला देता है, उसे प्रत्यय कहते हैं। जैसे लड़ प्लस आई बराबर लड़ाई, शंका प्लस लू बराबर शंकालु। प्रत्यय क्रिया शब्द के पीछे लगे या संज्ञा, विशेषण आदि शब्दों के पीछे। प्रत्यय लगने के बाद बने शब्द सामान्यतः क्रिया नहीं होते। उपसर्ग शब्द के पहले लगते हैं, जबकि प्रत्यय शब्द के बाद। उपसर्ग किसी अर्थ विशेष से संबंधित होते हैं, जबकि प्रत्ययों का अपना कोई अर्थ नहीं होता। प्रत्ययों के प्रकार। मूलतः प्रत्यय के दो प्रकार है, एक कृत प्रत्यय, दो तद्धित प्रत्यय। क्रिया या धातु के अंत में प्रयुक्त होने वाले प्रत्ययों को कृत प्रत्यय कहते हैं और उनके मेल से बने शब्दों को कृदंत। ये प्रत्यय क्रिया <clears throat> या धातु को नया रूप देते हैं और उन्हें संज्ञा या विशेषण बना देते हैं। संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के अंत में लगने वाले प्रत्यय को तद्धित कहा जाता है और उनके मेल से बने शब्द को तद्धितांत कहा जाता है। प्रत्यय की अवधारणा मूलतः संस्कृत की है। संस्कृत व्याकरण में प्रत्यय प्रकरण काफी बड़ा है और उसके प्रकार भी बहुत है। संस्कृत में तो वस्तुतः वाक्य में प्रयोग किए जाने वाले प्रत्येक पद प्रत्यय के योग से ही बनता है, किंतु संस्कृत की प्रत्यय व्यवस्था समझना इस इकाई का उद्देश्य नहीं है।
हिंदी ने संस्कृत से जो विशाल शब्द भंडार ग्रहण किया है उसमें तमाम शब्द प्रत्यय के साथ ही ग्रहण किए गए हैं और अब उन्हें उनके प्रत्ययों से अलग कर देखा ही नहीं जाता। जैसे चोर शब्द चर धातु प्लस अप्रत्यय से बना है, परंतु हिंदी में चोर एक पूरा स्वतंत्र शब्द है जो संज्ञा है। अतः यहाँ भी हम संस्कृत के कुछ उन्हीं प्रत्ययों को लेंगे जो हिंदी में प्रचलित शब्दों के पीछे लगते हैं। साथ ही हम यहाँ प्रत्ययों का भाषावार विभाजन भी नहीं कर रहे हैं, बल्कि उन्हें कृत यानी क्रिया में लगने वाले और तद्धित यानी संज्ञा विशेषण आदि में लगने वाले प्रत्ययों के रूप में ही विभाजित करेंगे। कृत प्रत्यय, क्रिया में लगने वाले प्रत्यय। मित्रों, आप जानते ही हैं कि हिंदी से क्रिया शब्द ना के अंत होते हैं, जैसे पढ़ना, लिखना, चलना, बढ़ना, जलना आदि। जब इन ना को हटा दिया जाता है तो जो अंश बचता है वह धातु कहलाता है। जैसे पढ़ना क्रिया शब्द है और इसकी धातु है पढ़। इसी तरह लिखना की धातु लिख आदि प्रत्यय इसी धातु में लगते हैं। और जैसे अंत प्रत्यय में घड़ प्लस अंत बराबर घड़ंत, रट प्लस अंत बराबर रटंत, अक प्लस अक प्रत्यय में देखें तो लिख प्लस अक बराबर लेखक, कर प्लस अक बराबर कारक, अक्कड़ प्रत्यय देखें तो भूल वत्ता इक्कड़ बराबर भुलक्कड़, बुझ वत्ता अक्कड़ बराबर बुझक्कड़, अन प्रत्यय में देखें तो चल प्लस अन बराबर चलन, आ प्रत्यय में देखें तो फेर प्लस आ बराबर फेर, जोड़ प्रत्यय में जोड़ प्लस आ बराबर जोड़ा, पढ़ बत्ता आई बराबर पढ़ाई। इसी तरह आऊ, आन, आवट, आवना, आवा, आस, ईया, ई, एत, नी, वैया आदि से कृत प्रत्यय बनाया बनाया जाता है। मित्रों, अब हम तद्धित प्रत्यय के बारे में देख जानते हैं। क्रिया के अलावा दूसरे दूसरे तरह के शब्दों में लगने वाले प्रत्ययों को तद्धित प्रत्यय कहते हैं। हिंदी के कुछ प्रमुख प्रत्ययों के बारे में जानते हैं, जैसे अंदाज प्रत्यय, तीर प्लस अंदाज बराबर तीरंदाज, गोल प्लस अंदाज बराबर गोलंदाज, अप्रत्यय कुशल प्लस अ बराबर कौशल, युवा प्लस य बराबर यौवन, शिशु प्लस य बराबर शैशव, अक प्रत्यय मीमांसा प्लस अक बराबर मीमांसक, आ प्रत्यय चूर प्लस आ बराबर चूरा, खटक प्लस आ बराबर खटका, आइन प्रत्यय चौबे प्लस आइन चौबाइन, पंडित प्लस आइन बराबर पंडितानी, चौधरी प्लस आइन बराबर चौधराइन, आई प्रत्यय भला प्लस आई बराबर भलाई, साफ प्लस आई बराबर सफाई, आना प्रत्यय रोज प्लस आना बराबर रोजाना, साल प्लस आना बराबर सालाना, फिर <coughs> आपा प्रत्यय, बूढ़ा प्लस आपा बराबर बुढ़ापा, आरी प्रत्यय, पूजा प्लस आरी बराबर पुजारी, भीख प्लस आरी बराबर भिखारी, आर प्रत्यय, सोना प्लस आर बराबर सुनार, घाव प्लस आर बराबर गवार, आलू प्रत्यय, झगड़ा प्लस आलू झगड़ालू, शर्म प्लस आलू बराबर शर्मालू, आवना प्रत्यय, लोभ प्लस आवना लुभावन, शोभ प्लस आवना सुहावन। फिर एक प्रत्यय, धर्म प्लस एक बराबर धार्मिक, दिन प्लस एक बराबर दैनिक, पुराण प्लस एक बराबर पौराणिक, इतिहास प्लस एक बराबर ऐतिहासिक, इमा प्रत्यय, महत प्लस इमा बराबर महिमा, नील प्लस इमा बराबर नीलिमा, ईय प्रत्यय, राष्ट्र प्लस ई बराबर राष्ट्रीय, भारत प्लस ई बराबर भारतीय, इयत प्रत्यय, इंसान प्लस इयत बराबर इंसानियत, कैफ प्लस इयत बराबर कैफियत। फिर ऐसे और भी प्रत्यय है जैसे ई, इन, ईय, इला, इष्ट, ई, इन, एला, एत, ओला, कर, कार, खान, खोर, गार, घीर, ज्ञ, तया, तर, पन, पूर्वक, बंध, बाज, मंद, मान, य, ल इत्यादि प्रत्ययों से तद्धित प्रत्यय बनाए जाते हैं। मित्रों, आज हमने उपसर्ग की परिभाषा एवं अर्थ, उपसर्गों के प्रकार, उपसर्गों के प्रकारों में संस्कृत के उपसर्ग, हिंदी के उपसर्ग, अरबी फारसी के उपसर्ग, प्रत्यय, प्रत्ययों के प्रकार, कृत प्रत्यय, तद्धित प्रत्यय के बारे में जाना। मुझे लगता है आपको यह इकाई समझ में आ गई होगी। धन्यवाद।
स्वाध्यायः परमं तपः।